स्वागते दोस्तों आप सुभी को टिकिराच यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेड्मी 4X या फिर किसी भी शाओं में मुबाइल में यदि आपका होट स्पोट और वाइफाई काम नहीं कर रहा है और इसमें कनेक्ट कर निकले आपको प्रापल्बम आ रओ रहा है तो कैसे आप इसे फिक्स कर सकते है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही है साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाईए और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दिजेगा तो दोस्तों यहाँ पे देखिए यदि हम बात करें तो शाओमी मुबाइल में हमें बहुत सारे वाइफाई और होट्सपोट के रिगार्डिंग हमें प्राब्लम आता है जिसे की हो गया वाइफाई जब हम अउन करते हैं तब हमें क्या होता है यहाँ पे हमें नेटर्क वगेरा शोर नहीं होता है तो इसे हम कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा step by step बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रहीएगा और साथ ही साथ दोस्तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा ठीक है है problem solve हो जाता है तो सही बात है नहीं होता है कोई दिकत नहीं है उसके बाद second step अपको अपना mobile setting पर जाना है और यहां पर दोस्ता आपको ढूनना है आपको mobile में more पर चले जाएगा more पर चले जाने के बाद में आपको airplane mode को एक बार वाइब हो जाएगा उसके बाद दोस्ता आपको यह आतर्ट माड को आपको कम्प्लीटली आजाएगा इसके बाद दोस्तों लुक्त स्थ STEP मैं आपको बताऊंगा और यह थर्ड स्टेप जो है दोस्तों थर्ड स्टेप के जरिये से आपका प्रॉब्लिम डिफिनेटली सॉल्फ होना चाहिए 100% यहाँ पर आपको थर्ड प्रॉब्लिम क्या है थर्ड और सॉल्यूशन आपको सेटिंग्स पर जाना है और आपका यहां पे जो भी आपका पासवर्ड है वह आपको स्क्रीन पर बहरें तो यहां पे उसक्रीन पर कलिक कर देना है तो आपका नेटवर्क सेतिंग्स है रिज्यूशन तो आपका यहां पर यांपर वाइफाई और होटसप等 हो चुक्था है by any chance सीधिया आपका problem फिर भी fix नहीं हो पा रहा है तब आप जो है settings पे चले जाएए और एकदम नीचे चले आएए installed application पे चले जाएए installed apps पर और यहाँ पे आपको search करना है system launcher ठीक है तो चलिए यहाँ पे हम डून लेते है system launcher system launcher इसके ओपर क्लिक करके storage में चले जाएए और clear data में क्लिक करके clear all data पे click करके ok करतीजे यह करने के बाद में दोस्तों आपको वापस जाना है वापस अली जाएए और mobile को एक बार restart कर लिजेगा और check किजिए आपका wifi और hotspot काम करता है कि नहीं काम आपका definitely कर जाना चाहिए by any chance फिर भी आपका problem आ रहा है network और hotspot पे आपका bluetooth नहीं आपका hotspot और wifi पे तब आपको क्या करना है last option एक है दोस्तों आपको एक बार अपना mobile जो है about phone पे चले जाएए और system update एक बार चेक किजिए कभी कभी क्या आता है कि दोस्तों हम अपना mobile में system update आया हुआ रहता है आप देख सकते हैं यहाँ पर system के अंदर और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं phone app log और lock screen status bar काफी कुछ यहाँ पर आपका यहाँ पर आपको जो है अपडेट आया हुआ है तो यह आपको अपडेट कर लेना है ठीक है यह अपडेट नहीं करने पर भी हमें अपने network में wifi में hotspot में problem बहुत आता है तो यह अपडेट करने के बाद में दोस्तों आपका इफिनेटली problem जो है solve हो जाएगा दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा thanks for watching